Hello friends, welcome to SAFALTA MANTRA। अब आप सभी लोग मेरे वीडियोस को UNACADEMY ऐप पर भी देख सकते हैं। तो दोस्तों, इस ऐप पर आपको मेरी सभी सीटेट स्पेशल क्लासेस की वीडियोस लेसन बाय लेसन मिलती रहेंगी, जिसमें डेली आपको एक लेसन कंप्लीट कराया जाएगा। तो दोस्तों, इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले UNACADEMY की लर्निंग ऐप को इंस्टॉल करना है, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके बाद आपको मेरी प्रोफाइल में जाके मुझे फॉलो कर लेना है। ये इस तरह की आपको प्रोफाइल दिख जाएगी, आकाश मिश्रा, यहाँ पे आपको फॉलो का साइन दिखेगा, उसे आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों, आज मैं आप सबके लिए मानव शरीर से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आया हूँ। मानव शरीर से लगभग चार पांच क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो मानव शरीर, अस्थियों, इनसे संबंधित सभी क्वेश्चंस आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। कंकाल तंत्र, अस्थि तंत्र, सब कुछ आपको इसी वीडियो में बता दिया जाएगा। तो आप लोग इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। अभी जो आपका एल.टी. ग्रेड का एग्जाम होने वाला है, इस एग्जाम के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। इसके साथ ही साथ जो लोग सीटेट का जूनियर का पेपर देने वाले हैं उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है ये। और दोस्तों, आपको मैं बता दूं कि ये होम साइंस के लिए भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। होम साइंस की बुक के अंतर्गत मैंने इन क्वेश्चंस को रखा है। तो दोस्तों, पहला क्वेश्चन है कि शरीर में अस्थियों की व्यवस्था को क्या कहा जाता है। तो शरीर में जो अस्थियों की व्यवस्था होती है उसे अस्थि व्यवस्था या फिर कंकाल तंत्र कहा जाता है। यदि आपका पेपर ऑब्जेक्टिव हो तो आपको इनमें से कोई एक ऑप्शन मिल जाएगा, या फिर आप इनमें से कोई भी एक चीज़ लिख देंगे। अगर आपका एग्जाम लिखित है तो दोनों आपके सही होंगे, कुछ भी एक लिख सकते हैं आप। इसका दूसरा क्वेश्चन है कि कंकाल तंत्र की प्रमुख उपयोगिता क्या होती है। तो कंकाल तंत्र की जो प्रमुख उपयोगिता होती है, निश्चित आकार, शरीर को निश्चित आकार व सुदृढ़ता प्रदान करता है कंकाल तंत्र। इसका तीसरा क्वेश्चन है, अस्थियों के खोखले भाग को क्या कहा जाता है। तो अस्थियों के खोखले भाग को अस्थि गुहा कहा जाता है। सभी क्वेश्चन बहुत ही छोटे-छोटे और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, इसलिए एक भी क्वेश्चन आप लोग मत छोड़िए, आपको आसानी से सभी क्वेश्चन तैयार हो जाएंगे। बस इस वीडियो को देखते रहिए। इसका चौथा क्वेश्चन है, शरीर में त्वचा व मांसपेशियों के नीचे क्या पाया जाता है। तो शरीर में जो त्वचा और मांसपेशियों के नीचे क्या अस्थियां पाई जाती हैं। तो इस तरह से पूछा जा सकता है, यदि आपसे पूछा जाता है कि अस्थियां क्या होती हैं, तो शरीर में त्वचा और मांसपेशियों के नीचे का जो सुदृढ़ भाग होता है उसे अस्थि कहा जाता है। इसके बाद पांचवा क्वेश्चन है कि अस्थि गुहा में भरे गूदेदार पदार्थ को क्या कहते हैं। तो इसे अस्थि मज्जा कहा जाता है। ये गूदेदार पदार्थ होता है, लसलसा सा गीला पदार्थ होता है ये। इसके बाद अगला सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि शरीर की अस्थियां कैसी होती हैं। तो शरीर की अस्थियां कठोर होती हैं और ये कठोर होने के कारण ही शरीर को सुदृढ़ता प्रदान कर पाती हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, शरीर की विभिन्न अस्थियां व्यवस्थित होकर क्या बनाती हैं। तो ये अस्थि संस्थान बनाती हैं। मानव शरीर में कुल कितनी अस्थियां होती हैं? तो मानव शरीर में कुल दो सौ छह अस्थियां होती हैं। कितनी होती हैं? दो सौ छह अस्थियां होती हैं मानव शरीर में। इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि मानव शरीर की अस्थियों का विभाजन कीजिए। तो दोस्तों ये मानव शरीर की अस्थियां, इनका विभाजन देख लेते हैं कि कपाल या खोपड़ी में बाईस हड्डियां होती हैं। इसके बाद कशेरुकी दंड में ट्वेंटी सिक्स छब्बीस हड्डियां होती हैं। इसके बाद ऊर्ध्व शाखा में चौंसठ हड्डियां होती हैं, अधो शाखा में बासठ हड्डियां होती हैं और वक्ष में पच्चीस और गर्दन में एक अस्थि होती है। ये आपको अस्थियों का विभाजन होता है और कान में छः अस्थियां होती हैं। ये एक बार आप लोग अस्थियों का विभाजन देख लीजिए। इनमें से खोपड़ी की हड्डियां पूछी जा सकती हैं, कशेरुकी दंड की, वक्ष की और कान की। ये मेन रूप से अस्थियां पूछी जाती हैं आपसे। इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि मानव शरीर में कितने प्रकार की अस्थियां पाई जाती हैं? तो मानव शरीर में पांच प्रकार की अस्थियां पाई जाती हैं, लंबी, चपटी, घनाकार, छोटी व वक्राकार। इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि कपाल की अस्थियां मस्तिष्क को क्या प्रदान करती हैं? तो कपाल की जो हड्डियां होती हैं मस्तिष्क को सुरक्षा प्रदान करती हैं, क्योंकि मस्तिष्क का जो मुलायम भाग होता है वो इन अस्थियों के अंदर होता है, तो इसको सुरक्षा प्रदान करती हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है मानव शरीर में लंबी अस्थियां कहाँ पाई जाती हैं? तो लंबी अस्थियां जो होती हैं बाहों में और टांगों में पाई जाती हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है मानव कंकाल में किस प्रकार की अस्थियां पाई जाती हैं? तो मानव कंकाल में चपटी अस्थियां पाई जाती हैं। कैसी होती हैं? चपटी अस्थियां होती हैं। इसके बाद मेरुदंड का प्रमुख कार्य बताइए। तो मेरुदंड का प्रमुख कार्य होता है सुषुम्ना को की रक्षा करना। क्या कार्य होता है? सुषुम्ना की रक्षा करना। इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि मानव शरीर में छोटी अस्थियां का मुख्यतः कहाँ कहाँ पाई जाती हैं? तो जो छोटी अस्थियां होती हैं ऐसे ही आप लोग देख लीजिए, एक तो हाथों में हो गई, पैरों की उंगलियों में हो गई, इसके बाद हाथ की उंगलियों में हो गई और कान में हो गई। ये अस्थियां जो होती हैं छोटी अस्थियां पाई जाती हैं इन स्थानों पर। इसके बाद अगला क्वेश्चन है चेहरे में कितनी अस्थियां पाई जाती हैं? तो चेहरे में चौदह अस्थियां पाई जाती हैं। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। इसके बाद कशेरुकी दंड में कितनी कशेरुकाएँ होती हैं? तो कशेरुकी दंड में तैंतीस कशेरुकाएँ होती हैं। कुल कितनी होती हैं? तैंतीस कशेरुकाएँ होती हैं। मेरुदंड की छोटी अस्थियों को क्या कहा जाता है? तो मेरुदंड की छोटी अस्थियों को कशेरुकाएँ कहा जाता है। क्या कहते हैं? कशेरुकाएँ क्या होती हैं? ये मेरुदंड की छोटी अस्थियां होती हैं और इनकी संख्या कितनी होती है? तैंतीस होती है। इसके बाद पसलियों की संख्या कितनी होती है? तो पसलियों की संख्या चौबीस होती है। कितनी? चौबीस पसलियां होती हैं टोटल। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन कई बार पूछे जा चुके हैं। इसके बाद अगला, अस्थि संस्थान में दो या दो से अधिक अस्थियों के परस्पर संबद्ध होने को क्या कहते हैं? तो इसे अस्थि संधि कहा जाता है। दो या दो से अस्थियां परस्पर संबद्ध होती हैं तो इसे अस्थि संधि कहा जाता है। यानी कि जब दो या दो से अधिक अस्थियां आपस में मिलती हैं या जुड़ जुड़ जाती हैं तो इसे अस्थि संधि कहा जाता है। इसके बाद अगला है अस्थि संधि की क्या उपयोगिता होती है? तो ये शरीर को गति प्रदान करता है, यानी कि अस्थि संधि का मुख्य कार्य होता है शरीर को गति प्रदान करना होता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है अस्थि संधि कितने प्रकार की होती है? तो ये दो प्रकार की होती है, चल संधि और अचल संधि। अब चल संधि कितने प्रकार की होती है? तो चल संधि एक पूर्ण चल संधि होती है, एक अपूर्ण चल संधि होती है। अब पूर्ण चल संधि कितने प्रकार की होती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इनसे आपके एक से दो नंबर के क्वेश्चन हर बार एग्जाम में बनते हैं कि पांच प्रकार की कौन कौन सी है। कंदुक खलिका संधि हो गई, कब्जा संधि हो गई, खूंटीदार हो गई, प्रसर हो गई और पर्याण संधि हो गई। ये होती हैं, इतने प्रकार की कुल होती हैं पूर्ण चल संधि। इसके बाद अगला है घुटने, घुटना किस प्रकार की संधि का उदाहरण है। ये आप लोग उदाहरण जरूर, इन सभी का उदाहरण एक एक जरूर आप लोग तैयार कर लीजिए, इससे जरूर पूछा जाता है। तो घुटना किस प्रकार की संधि का उदाहरण है, चूलदार संधि का या फिर इसे हिंज संधि भी कहा जाता है, इसी का उदाहरण होता है। कंधे में किस प्रकार की अस्थि संधि पाई जाती है, तो कंधे में कंदुक खलिका संधि पाई जाती है। कौन सी कंदुक खलिका संधि होती है जो कि कंधे में पाई जाती है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, हड्डी में कड़ापन किस तत्व के कारण होता है। हड्डी में कड़ापन जो होता है ये कैल्शियम के कारण होता है। कैल्शियम जैसे कहा जाता है कि हड्डी कमजोर है तो उससे कह दिया जाता है कि बच्चे के लिए कहा जाता है कि आप बच्चे के शरीर में कैल्शियम की कमी है, तो ये कैल्शियम से ही हड्डियों में कड़ापन आता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कोहनी में किस प्रकार की संधि पाई जाती है, तो कोहनी में कब्जा संधि होती है। कंधे में कंदुक खलिका होती है, कोहनी में कब्जा होती है, ये याद कर लीजिए आप लोग। इसका गुल्फास्थि के नाम से किस अस्थि को जाना जाता है, तो टखने की अस्थि को गुल्फास्थि के नाम से जाना जाता है। किसे, टखने की जो अस्थि होती है उसे गुल्फास्थि के नाम से जाना जाता है। इसका शरीर में किसी भी हड्डी के टूटने या उसमें दरार पड़ने को क्या कहा जाता है, तो जब हड्डी टूट जाती है या दरार पड़ जाती है इसे अस्थि भंजन कहा जाता है, या हड्डी की टूट भी कहा जाता है, लेकिन मेनली जो शब्द इसके लिए बनाया गया वो अस्थि भंजन होता है। हड्डी की टूट को अस्थि भंजन कहा जाता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, जब कोई एक हड्डी टूटकर दूसरी हड्डी में धंस जाती है तो उसे क्या कहते हैं, तो इसे पच्चड़ी भंजन कहते हैं। पच्चड़ी भंजन क्या कहा जाता है, पच्चड़ी भंजन कहा जाता है जब कोई एक हड्डी टूट जाती है और वो दूसरी हड्डी के अंदर धंस जाती है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, जब कोई हड्डी टूटकर शरीर के किसी कोमल अंग में धंस जाए तो इसे क्या कहते हैं, तो इसे जटिल भंजन कहते हैं। ये ऊपर वाला जब कोई एक हड्डी दूसरी हड्डी में धंस जाती है तो उसे पचड़ी भंजन कहते हैं, और जब कोई कोमल अंग में धंस जाती है हड्डी तो इसे जटिल भंजन कहा जाता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, अस्थि के संधि स्थल पर पाए जाने वाले बंधन सूत्रों में खिंचाव आना या टूट जाना क्या कहलाता है, तो इसे मोच कहा जाता है। मोच आना नहीं कह दिया जाता। तो मोच कब आती है, जब बंधन स्थल पर खिंचाव आ जाता है या टूट जाता है। जैसे कि पैर, हमेशा आपने ज़्यादातर सुना होगा कि पैर की एड़ी में मो-, मोच आ जाती है, तो पैर की एड़ी जो होती है वो बंधन स्थल होता है, यानी कि दो हड्डियां आपस में मिली होती हैं यहाँ पर। तो संधि स्थल पर जब कोई, अ, खिंचाव आ जाता तो यानी कि एड़ी में जब आपके कोई खिंचाव आ जाता तो वहाँ पर मोच आ जाती है। अब इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। जब कोई हड्डी टूटकर संबंधित अंग की मांसपेशियों या त्वचा को फाड़ कर बाहर निकल आती है तो इसे क्या कहा जाता है, तो इसे संयुक्त भंजन कहा जाता है। कि यानी कि जब कोई हड्डी टूटकर मांसपेशी और त्वचा को फाड़ कर बाहर निकल आती है तो इसे संयुक्त भंजन कहा जाता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, मोच आने पर प्रभावित अंग के रंग में क्या परिवर्तन आ जाता है, तो जब मोच आ जाती है तो जिस अंग में मोच आती है वो अंग नीला पड़ जाता है या फिर काला होने लगता है।
वैसे मेनली नीला टाइप का हो जाता है, वही फिर काला पड़ जाता है। इसके बाद अगला है, किसी अस्थि संधि स्थल से किसी अस्थि का अपने स्थान से हट जाना क्या कहलाता है? तो इसे जोड़ उतरना कह-, कहा जाता है कि जब कोई अस्थि अपने स्थान से हट जाती है, यानी कि वो, अ, अ, डिस्प्लेस हो जाती है जब, तो इसे जोड़ उतरना कह-, कहा जाता है। इसके बाद अगला है, हड्डी टूटने पर रोगी को क्या करना चाहिए? तो हड्डी टूटने पर रोगी को हिलना डुलना नहीं चाहिए बिल्कुल भी, और जिस प्रकार से मतलब कि हड्डी पर ज़्यादा असर ना पड़े बिल्कुल वही कार्य करना चाहिए, हिलना डुलना बिल्कुल भी नहीं चाहिए। इसके बाद अगला है, सबसे खतरनाक अस्थिभंजन कौन सा होता है? तो जटिल अस्थिभंजन सबसे खतरनाक अस्थिभंजन होता है। ये, ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके होम साइंस के पेपर के लिए भी ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो लोग होम साइंस से एल.टी. ग्रेड की तैयारी कर रहे हो, होम साइंस के लिए मैं पहले भी वीडियोस बना चुका हूँ और आपको मैंने वीडियो में बताया था कि मैंने होम साइंस के लिए एक बुक तैयार की है, तो ये उस बुक के ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। इसके अलावा और भी क्वेश्चंस उस बुक में है, उस बुक में मैंने 400 क्वेश्चंस रख लिए हैं और उसके अलावा आप 120 क्वेश्चंस के 3 मॉडल पेपर मिलेंगे। तो दोस्तों जिस किसी को भी होम साइंस की एल.टी. ग्रेड की बुक चाहिए हो वो मुझसे व्हाट्सएप पर संपर्क कर सकता है। मेरा नंबर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आप लोग मेरे फेसबुक ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, उसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जिन लोगों को होम साइंस की बुक चाहिए हो वो लोग मुझसे संपर्क कर लें। इस बुक को लेने के लिए आपको, इस बुक की पीडीएफ फाइल लेने के लिए आपको पेमेंट करना होगा और पेमेंट जो होगा वो आपको व्हाट्सएप पर बता दिया जाएगा। इसलिए जिस जिसको भी बुक चाहिए वो कमेंट बॉक्स में बता दें, व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं, जैसे चाहे आप कर सकते हैं। और दोस्तों, अ, दोस्तों मैंने आपको आज मानव शरीर की अस्थियों से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हैं, सभी क्वेश्चन हो गए हैं आप लोगों के इससे संबंधित। और आगे मैं और भी वीडियोस लाता रहूँगा एल.टी. ग्रेड के लिए, और जल्दी मैं सामान्य अध्ययन के मॉडल पेपर जारी कर रहा हूँ जिसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे आपके एल.टी. ग्रेड एग्जाम के लिए, और जो 30 नंबर का आपका पार्ट है, और ये एल.टी. ग्रेड के सभी के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को ज़रूर देखिए और सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना ना भूलें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और दोस्तों हमारे चैनल को Subscribe कर लें ताकि आपको सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन समय पर मिलता रहे। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, देखते रहिए हमारा चैनल SAFALTA MANTRA। Thank you दोस्तों।